अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, निस्बत किसे कहते हैं ये हमने इसके पहले वीडियो में देखा। अब हम रोज़मर्रा में निस्बत की कुछ मिसालें देखते हैं। मिशा और दिशा दोनों को केक बहुत पसंद है। वो दोनों खाने के बाद रोज़ाना केक ज़रूर खाते हैं। एक दिन उन्होंने अपनी अम्मी से कहा कि हमें केक बनाना सिखाइए, आप केक कैसे बनाती हैं हमें दिखाइए। अम्मी ने बताए कि केक बनाने के लिए सबसे पहले मैदा और शक्कर ज़रूरी होता है। अम्मी ने 2 कटोरी शक्कर और 3 कटोरी मैदा लेकर बहुत ही टेस्टी केक बच्चों को बनाकर खिलाया। अम्मी ने मैदा और शक्कर की निस्बत 3 कटोरी मैदा और 2 कटोरी शक्कर ली, यानी 3 को 2 की निस्बत या 3/2, इस तरह से हम उसे लिखेंगे। और उसी के उल्टा शक्कर और मैदे की निस्बत क्या होंगी, 2 को 3 की निस्बत या फिर 2/3, इस तरह से हम इसको निस्बत को हम लिखते हैं। चलिए और बेहतर तौर पर समझने के लिए हम एक और मिसाल लेते हैं। आयशा की अम्मी इडली डोसा बहुत टेस्टी बनाते हैं, तो उन्होंने इडली बनाने के लिए दाल, हमें पता है कि दाल और चावल का इस्तेमाल होता है। इडली बनाने के लिए उड़द की दाल का इस्तेमाल किया जाता है। वो इडली बनाने के लिए 3 प्याली दाल और 5 प्याली चावल का इस्तेमाल करती है, यानी दाल की चावल से निस्बत क्या होंगी, 3 को 5 की निस्बत, या उसे हम कसर की सूरत में 3/5 इस तरह लिखते हैं। उसी के बरक्स चावल और दाल की निस्बत क्या होंगी, 5 को 3 की निस्बत और 5, या फिर उसे हम 5/3 भी लिख सकते हैं। उसी तरह से डोसा बनाने के लिए अम्मी 4 प्याली दाल और चावल 2 प्याली इस्तेमाल करती है। इसके पहले अम्मी ने इडली बनाने के लिए 3 प्याली दाल ली थी और 5 प्याली चावल की इस्तेमाल की थी, मगर डोसा बनाने के लिए दाल की मिकदार ज़्यादा है और चावल की मिकदार कम है, तो दाल की चावल से निस्बत क्या होंगी, 4 को 2 की निस्बत, या उसे कसर में हम 4/2 लिख सकते हैं।
उसी के बरक्स चावल की दाल से क्या निस्बत होंगी? 2 को 4 की निस्बत या 2/4, इस तरह से हम उसे लिखेंगे। रोज़मर्रा ज़िंदगी में किचन हो, दफ्तर हो या स्कूल हो, हर जगह हमें चीज़ों में निस्बत नज़र आती है। तो आप भी रोज़मर्रा की चीज़ों में निस्बत की तलाश कीजिए और उसे देखिए कि किन किन चीज़ों में और कहाँ कहाँ निस्बत का इस्तेमाल होता है। अल्लाह हाफिज़।